अस्सलाम वालेकुम बाबा साहब, मेरा ये सवाल है कि अगर औरतों मतलब औरतें हैं, लड़कियां हैं, जब उनका सही वक्त नहीं रहता रोज़े और नमाज के लिए जो तैयारी होती है, मतलब समझ ही गए होंगे आप, तो जब उन हालात में रोज़ा छूटता है तो क्या उसमें रोज़े की क़ज़ा होती है? और दूसरा सवाल ये कि अगर यही कोई फीमेल हो और ईद का दिन आ गया हो तो क्या वो ईद की तकबीर भी कह सकती है? क्योंकि मैंने क्योंकि जो मुझे मालूम है और जो मैंने किया भी है कि फजर की नमाज के बाद बैठ जाते और फिर ये तकबीर अल्लाह अकबर वाली कहना शुरू करते हैं हत्ता कि जब तक सूरज ना निकल आए और फिर ईद की नमाज पढ़ी जाती है। तो ऐसे में ईद की तकबीर का क्या हो सकता है? और जो औरतें हैं वो जिनका रोज़ा इन हालात में छूट जाता है तो वो रोज़ा क्या कर सकती हैं उन रोज़े के लिए वो? तो उसके लिए वजाहत फरमा दीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यह अलीना स्टूडेंट हैं, बच्ची हैं और हमारे यहाँ बच्चों को हैज़ और निफास के मसाइल से नावाकिफ़ रखा जाता है। ये कहा जाता है कि जनाब ये किसी से बात भी नहीं करनी है आपको। क्यों? क्योंकि ये तो एक ऐसी चीज़ है जिसको शायद बच्चियों को एजुकेट करने में आ, हमारे यहाँ इफ़रात और तफरीत का शिकार हैं। देखिए बेटे, आप कह रही हैं कि वो चीज़ मैं पूछना चाहती हूँ, ये चीज़ आप ये कहिए कि हैज़ की हालत में औरत अगर रोज़े छोड़ देती है तो उसका क्या हुक्म है। आप हैज़ का लफ्ज़ अपनी ज़ुबान से नहीं ला रही, निकाल रही हैं, आप ऐसे कह रही हैं वैसे कह रही हैं। हैज़ का लफ्ज़ अगर ये मायूब होता और बुरा होता तो क्या अल्लाह ताला इसे कुरान करीम में नाजिल फरमाता, वयसअलूनका अनिल महीज़। तो ये तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी और उम्महातुल मोमिनीन इस इन इस तरह के मसाइल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू फरमाया करती थीं। तो सहाबी और सहाबिया अरब के अंदर भी जो माहौल है ना, हमारे यहाँ तो बच्चियाँ भी जब पढ़ती हैं कुरान करीम को, आपको चूँकि तर्जुमा नहीं आता बेटे तो इसलिए आपको पता ही नहीं चलता कि हम क्या पढ़ रहे हैं। तो मौलवी भी बताने की कोशिश नहीं करता। मौलवी बेहिश्त ज़ेवर पढ़ा देगा जिसमें अल्लम गल्लम बना जाने कौन कौन सी चीज़ें पड़ी हुई हैं, लेकिन आपको कुरान का तर्जुमा नहीं बताएगा क्योंकि इसमें हैज़ का लफ्ज़ आ रहा है। भाई मेरे, ये क्या बात हुई है? अल्लाह ताला जब इन बच्चियों को बताना चाहता है कि ये हैज़ क्या बीमारी होती है, तो अब आप इनको इन इस एजुकेशन से दूर क्यों रखते हैं? तो मेरी ए, मेरे बेटे, आप मुझे बाबा कहती हैं, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह आपको सलामत रखे और आपकी आप जैसी बच्चियों का इजाफ़ा हो, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो हैज़ की हालत में औरतें, पहली बात तो ये कि तकबीर जो है, तकबीर कहना, ज़िक्र अज़कार करना हैज़ की हालत में ममनू नहीं है, इसके पास कोई दलील नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैज़ की हालत में सिर्फ नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है और रोज़ा रखने से। आपको लेकर चलता हूँ, शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ से यही सवाल पूछा जा रहा है, वो क्या जवाब दे रहे हैं।
الواجب على كل مؤمنة أن تقضي صوم رمضان.
वाजिब अला कुल मोमिना अन तक़दिया सौम रमज़ान, हर मुसलमान औरत पर वाजिब है जो हायज़ा हो उसे वो नमाज, वो रोज़े क़ज़ा करे।
إذا صادف الحيض في رمضان أو النفاس عليها أن تفطر.
तो औरत अगर बच्चा पैदा हो जाए, निफास की हालत में खून निकलता है और अगर हैज़ हो तो ऐसी सूरत में उससे रमज़ान के रोज़े नहीं रखने चाहिए, लेकिन जब वो फ़ारिग हो जाए रमज़ान के बाद शव्वाल में या किसी भी महीने में उसके हस्बे जैसे भी उसको आसानी हो रोज़ा रख ले।
وعليها أن تقضي بإجماع المسلمين، بإجماع العلماء، هذا واجب
इसमें इस सिलसिले में जमी उलमा का अहले सुन्नत वल जमात का इत्तिफ़ाक़ है कि रोज़े रखना मुसलमान औरत पर फ़र्ज़ है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हमारी माँ अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी ये फरमाती हैं,
عند جميع أهل العلم.
जमी अहले इल्म का मौक़िफ़ है ये।
قالت عائشة رضي الله عنها:
आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया
كان يصيبنا ذلك
हमें भी हैज़ से हम गुजरा करते थे, हैज़ हमें भी होता था, औरतों को भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हैज़ होता है।
على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة.
अहद नबी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमें रोज़े की क़ज़ा रखने का हुक्म दिया करते थे, रमज़ान के रोज़े की क़ज़ा रखने का हुक्म दिया करते थे, नमाज की क़ज़ा नहीं करवाया करते थे।
فكان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرهم بقضاء، يأمرهن بقضاء الصوم
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यअमुरुहुम बिक़ज़ा सौम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ों की क़ज़ा के लिए आप हुक्म फरमाया करते थे उन औरतों को जो हैज़ से होती और रोज़े ना रख पाती।
إذا أفطرن في رمضان للحيض والنفاس، ولا يأمرهن بقضاء الصلاة، وهو حاصل هذه الناس.
वला यामुरुहुन्न बिक़ज़ा सलाह, तो नमाज जो हैज़ की हालत में छूटती है उस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका इआदा नहीं करवाया करते थे। अलबत्ता जो रोज़े छूटते हैं तो रोज़े रखना हायज़ा औरत पर फ़र्ज़ है। बहुत सारी बच्चियों को बेटे पता नहीं है, बहुत सारी औरतों को पता नहीं है। इसलिए शेख अब्दुल अज़ीज़ अल फौज़ान ने फरमाया, मैं मेरे चैनल पर वीडियो मौजूद है कि हर औरत को चाहिए कि वो अपने साल भर के कितने साल उसने रोज़े नहीं रखे, क्योंकि अल्लाह के रसूल रोज़े रखवाया करते थे जो छूटे हुए रोज़े हैं, नमाज नहीं पढ़वाते थे जैसे लोगों ने क़ज़ाए उम्री बनवाई हुई है, तो रोज़े छुटुए छूटे हुए रखवाया करते थे। तो शेख फरमा रहे थे कि आप तसव्वुर करें हर साल के कितने रोज़े आपके छूटे होंगे। अगर हर साल के चार या पाँच रोज़े आपने छोड़ छोड़े हैं तो कितने साल के रोज़े छोड़े हैं? बारह साल के रोज़े तो बारह साल के कितने हो रहे? बारह छंग जितने भी हो गए उसको आप लिख लें और रोज़े रखती रहें और उसको टिक करती रहें, तो बेहतरीन यही है। और इससे क्या होगा कि आपका जो फ़रीज़ा है, अल्लाह का जो फ़र्ज़ है, उससे आप सबकदोश हो जाएंगी और अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने का सबब इंशाअल्लाह ताला ये होगा। तो ख़ुलासा कलाम ये हुआ कि औरत हैज़ की हालत में अगर होती है तो रोज़े नहीं रखती, अलबत्ता अगर वो रमज़ान के बाद फ़ारिग हो जाए तो उसे रोज़े रखने चाहिए, ये उस पर वाजिब है। नमाज की क़ज़ा हैज़ के अय्याम में जो नमाज़ें छूटती हैं वो उस पर लौटाना उसका वाजिब नहीं है। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और इस तरह के जो मैसेजेस हैं प्लीज़ इन्हें देखने के बाद दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करा करें और कोशिश ये करें कि हमारे चैनल को सपोर्ट करें। आपकी मामूली सी सपोर्ट भी Mohammed Aqil के काम को अगर आप सराहते हैं तो इसे सपोर्ट भी दें। बहुत शुक्रिया आपका। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि आप ज्वाइन मेंबरशिप स्कीम के बारे में कहते रहते हैं, उसकी तफसील तो बता दें। जी हाँ, मैं हूं Mohammed Aqil और आप देख रहे हैं Noor TV Jeddah. Subscription button के बराबर में ही एक ब्लू कलर का बटन है जिसमें लिखा है J O I N, join membership scheme. Join membership scheme क्या है? अगर आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हैं और इस चैनल के काम को पसंद करते हैं, Mohammed Aqil एक ऐसा कारनामा अंजाम दे रहा है जिसकी वजह से कुरान और सुन्नत की शम्में दूर तक रोशन हो रही हैं और अंधेरे ख़त्म हो रहे हैं। कुरान और सुन्नत की वजह से तलाक़ के मसाइल, पेचीदा मसाइल सुलझाए जा रहे हैं और बहनों और बच्चियों के घर खुशियों से दोबारा लबरेज़ हो रहे हैं। ऐसे चैनल को और ऐसे काम को अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो ज्वाइन मेंबरशिप के बटन को आप जब दबाएंगे तो उसमें से चार ऑप्शन आपके सामने खुल कर आएंगे। पहला ऑप्शन है सपोर्ट टू Mohammed Aqil. जी हाँ, मेरा काम अगर आप चाहते हो और आप पसंद करते हो और सपोर्ट करना चाहते हो कि हम Mohammed Aqil के काम को तक़वियत देना चाहते हैं, Mohammed Aqil साहब वेल डन, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से करने के लिए हम आपको ताउन देते हैं। तो पहली join membership scheme support to Mohammed Aqil है। दूसरी जो स्कीम है वो है हमारे इस चैनल की, Noor TV चैनल की मेंबरशिप, आप इसके ख़ानदान का हिस्सा बन सकते हैं। और तीसरी है जो प्रीमियम सपोर्टर हैं, जो हमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तौर पर सपोर्ट करना चाहते हैं। अभी तक तो अल्हम्दुलिल्लाह एक है हमारा प्रीमियम सपोर्टर, अल्लाह ताला उसे नज़र बद से बचाए और उसकी वजह से जो शम्मे रोशन हो रही हैं अल्लाह ताला उसके मवाज़ीन हसनात में उसे दर्ज फरमा ले, आमीन या रब्बल आलमीन। और चौथी जो ऑप्शन है वो है काउंसलिंग फ़ी की। ये काउंसलिंग फ़ी अक्सर लोग पे नहीं करते हैं, लेकिन ये जो तीन हमारे ऑप्शंस हैं कि Support to Mohammed Aqil और be Noor TV family member या प्रीमियम सपोर्टर। तो ये तीनों जो सपोर्ट देते हैं ये हम कंपनसेट कर लेते हैं उन लोगों की फ़ीस के सिलसिले में जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते। तो आपकी मामूली सी सपोर्ट दूसरे के चेहरे पर मुस्कुराहट लाने की वजह बन सकती है। आपकी मामूली सी सपोर्ट दूसरे के घर में खुशियाँ बहाल कर सकती है। आपकी मामूली सी सपोर्ट किसी दूसरे को कुरान और सुन्नत से करीब कर सकती है। और यकीन जानिए ये मेरे और आपके मवाज़ीन हसनात में इजाफ़े का सबब बनेगी। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.